हेलो, मेरा नाम विनोद चौधरी। आज हम कक्षा दस का मैथ के अंदर जो एक्सरसाइज एक है वैदिक गणित वो करेंगे। तो वैदिक गणित के अंदर पहले का जो सिलेबस था उसमें 1.1 से 1.4 तक चार एक्सरसाइज होती थी। अब ओनली एक ही एक्सरसाइज कर दिए जिसमें केवल उन्नीस क्वेश्चन दिए गए हैं। तो उन उन्नीस क्वेश्चनों में पहले जो तीन क्वेश्चन है वो है nikhilam से भाग करना। तो ये जो कोर्स है ये पहले वाली जो नवीं क्लास की किताब में होती थी वो वाला कोर्स है इसके अंदर। तो प्रश्नावली एक के अंदर से जो बोर्ड के अंदर क्वेश्चन आते हैं वो चार नंबर के आते हैं कुल। तो चार नंबर में दो तो एक एक नंबर के क्वेश्चन है जो कि पहला और दूसरा है, और एक है दो नंबर का क्वेश्चन जो कि प्रश्नावली का है, तो वो ग्यारहवां क्वेश्चन बोर्ड के अंदर आता है। तो पहला और जो दूसरा क्वेश्चन होता है वो पहला क्वेश्चन तो एक पॉइंट चार एक्सरसाइज होती थी बुक के अंदर, उससे उसके कुछ एक, कुछ एक एग्जाम्पल इस वाली बुक में दिए गए हैं। और एक जो एक नंबर का क्वेश्चन आता है वो nikhilam से वर्ग करना या nikhilam से घन करना या द्वंद्व योग से वर्ग करना या उपसूत्रानुरूपण से वर्ग करना, तो ये जो क्वेश्चन है उनसे आते हैं। तो अब अपन क्वेश्चन करते हैं प्रश्नावली का पहला, nikhilam विधि से भाग। जब भी nikhilam विधि से भाग या गुणा करते हैं तो वहाँ पे अपने को आधार की जरूरत होती है। तो यहाँ nikhilam में जब अपन भाग करते हैं तो वहाँ पे जो आधार है वो इस भाजक को देख के लिया जाता है। तो यहाँ जो भाजक है वो है सतानवे, तो इसको देखकर आधार लेंगे। तो nikhilam में आधार हमेशा दस, सौ या हजार लिया जाता है। तो इस सतानवे के लिए आधार है वो सौ लिया जाएगा क्योंकि सौ के नज़दीक का नंबर है। तो यहाँ जो आधार है वो सौ। अब इसके अंदर जो विचलन है, विचलन है वो आधार का जो कंपैरिजन है वो अपन इस भाजक से करेंगे। तो जो विचलन है nikhilam से जब भाग करते हैं तो विचलन हमेशा ही धनात्मक आता है, चाहे वो भाजक है वो आधार से बड़ा है चाहे आधार से छोटा है, चाहे यहाँ सतानवे हो चाहे यहाँ एक सौ तीन हो, तो विचलन है वो सौ से तुलना करेंगे तो तीन आएगा। लेकिन विचलन को हम दो अंकों का लिखेंगे क्योंकि आधार सौ में जो जीरो है वो दो अंक है, तो इसलिए विचलन भी दो अंकों का। तो जब nikhilam से भाग करते हैं तो ये दो चीज़ें चाहिए अपने को, आधार और विचलन। अब इसके बाद यहाँ पे तीन कॉलम बनाते हैं, तो उसके जो प्रोसेस है इस तरह से अपन इसमें तीन कॉलम बनाते हैं। इस पहले वाले कॉलम के अंदर जो संख्या लिखी जाती है वो एक तो आधार लिखा जाएगा, तो एक भाजक लिखा जाएगा, भाजक है सतानवे और एक विचलन, तो विचलन है वो जीरो तीन। तो इस विचलन का हमें गुणा करना है जो अंक अपन यहाँ पे लिखेंगे। अब इसके बाद तीसरा जो कॉलम है इसमें कितने अंक उतारने हैं वो आधार बताएगा। आधार सौ में दो जीरो है तो दो जीरो है तो तीसरे कॉलम में आपको इस भाज्य से दो अंक उतारने इकाई की तरफ से। अगर यहाँ आधार दस होता तो लास्ट में पाँच आता, अब यहाँ आधार सौ है तो तीसरे कॉलम में पैंतालीस, तो यहाँ तीसरे कॉलम में पैंतालीस लिख दिया। अब जो बाकी बच गए दो अंक बारह, वो इस बीच वाले कॉलम में उतारने। अब जो इसका प्रोसेस है, सबसे पहले जो एक है इसको एरो लगा के नीचे उतार देंगे। अब इस एक का गुणा इस विचलन से किया जाएगा, तो विचलन में जीरो और तीन दो अंक है, तो यहाँ सबसे पहले इसका जो गुणा करेंगे वो अपन लेफ्ट साइड से शुरू करेंगे, जीरो से करेंगे फिर तीन से करेंगे। तो एक का गुणा जीरो से करेंगे और जो एरो लगाया हुआ है उसके नेक्स्ट डिजिट के नीचे लिखेंगे। तो एक का गुणा जीरो से करेंगे तो ये जीरो, एक का गुणा तीन से करेंगे तो तीन। अब दो और जीरो को जोड़ देंगे तो दो में जीरो जोड़ेंगे तो दो। अब वापिस इस दो का गुणा तीन से करेंगे तो दो का गुणा पहले जीरो से होगा, तो संख्या हमेशा ही इस एरो के नेक्स्ट अंक के नीचे लिखना है। तो दो का गुणा जीरो से करेंगे तो ये जीरो यहाँ पे, दो का तीन से गुणा करेंगे तो छः। अब जो तीसरे कॉलम में संख्या है उसका अपन जोड़ कर देंगे, पाँच और छः ये हो गई ग्यारह, चार तीन सात और एक कैरी था तो ये हो गया आठ। तो यहाँ जो बारह आया है वो तो हो गया भागफल, और जो इक्यासी आया है वो है शेषफल। शेषफल हमेशा ही इस भाजक से छोटा होगा, अगर बड़ा है तो दोबारा भाग देंगे। तो यहाँ जो इक्यासी है वो सतानवे से छोटा है, तो इसके बाद अपन यहाँ साइड में लिख देंगे कि भागफल, भागफल है बारह और शेषफल है इक्यासी, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब दूसरा जो सवाल है वो तीन सौ ग्यारह में आठ से भाग देना है, तो तीन सौ ग्यारह में आठ से भाग देना है तो यहाँ पे भाजक है आठ, तो आठ के लिए जो आधार होगा वो आधार होगा दस, क्योंकि दस के पास का नंबर है। तो विचलन, विचलन आठ से दस की जो तुलना करेंगे तो दस में से आठ माइनस करने पर ये दो, तो ये एक अंक का लेंगे क्योंकि आधार दस है तो इसमें एक ही जीरो है। अब आधार और ये विचलन है वो अपन यहाँ पे लिख देंगे पहले कॉलम में।
आधार है वो है दस और जो विचलन है वो है दो। अब आधार दस है तो तीसरे कॉलम के अंदर जो भाज्य है उसे एक अंक आएगा, सिर्फ एक इकाई का, और बाकी जो दो अंक बच गए हैं इकतीस वो बीच वाले कॉलम में। अब यहाँ उसी तरह वापस वही प्रोसेस, सबसे पहले तीन को नीचे उतारेंगे। अब तीन का गुणा है वो विचलन से करेंगे तो तीन का गुणा दो से करेंगे तो ये छः, छः में ये एक जोड़ देंगे तो एरो लगा के नीचे उतार देंगे ये सात, अब सात का वापस गुणा करेंगे विचलन से, सात का दो से गुणा करेंगे तो चौदह, तो चौदह और एक जोड़ेंगे तो ये हो गया पंद्रह। अब यहाँ जो ये पंद्रह है ये शेषफल होता है, लेकिन अपना जो भाजक है वो आठ है, तो आठ से शेषफल बड़ा है, तो इसलिए इस पंद्रह को दोबारा भाग आठ से देंगे जो कि रफ फर्क होगा। तो इस रफ कार्य को आपको अलग करना है। इस रफ कार्य में आप पंद्रह को आठ से भाग देंगे तो एक बार जाएगा, एक बार जाने पर जब इसमें से माइनस करोगे तो ये बचेगा सात। अब आठ से भाग देने पे जो भागफल एक आया है वो यहाँ पे जो भागफल सैंतीस है उसमें जोड़ देंगे, तो सैंतीस और एक हो गया अड़तीस, और पंद्रह माइनस जो आठ की है वो प्रोसेस यहाँ लिख के दिखाएंगे, पंद्रह माइनस आठ करेंगे तो ये हो जाएगा सात, तो ये सात है ये हो गया शेषफल, और जो अड़तीस है ये हो गया भागफल। तो इसको आप यहाँ साइड में कॉलम बना के लिख देंगे। तो इस तरह अपन nikhilam से भाग करेंगे। अब जो तीसरा क्वेश्चन है वो है एक हज़ार तेरह में अट्ठासी का भाग देना है, तो इस अट्ठासी जो भाजक है इसके लिए आधार है वो सौ लेंगे, तो विचलन है वो सौ से अट्ठासी माइनस करेंगे तो विचलन आ जाएगा बारह। अब आधार सौ है तो तीसरे कॉलम में यहाँ से भाज्य से दो अंक लिखने होंगे, तो दो अंक लास्ट वाले तेरह है तो इसको यहाँ पे लिख देंगे, और बाकी जो दो अंक बच गए हैं दस वो बीच वाले कॉलम में लिख देंगे थोड़ा गैप से। फर्स्ट कॉलम के अंदर लिख देंगे आधार, तो आधार है यहाँ पे सौ, भाजक तो भाजक है अट्ठासी और विचलन तो विचलन है ये बारह। तो बारह दो अंकों का है क्योंकि आधार में सौ में दो जीरो है तो विचलन दो अंकों का ही है, इसलिए जीरो लगाने की आगे जरूरत नहीं है। अब वापस वही प्रोसेस, एक को एरो लगा के नीचे उतार लेंगे। अब एक का गुणा पहले जो लेफ्ट साइड है एक उससे करेंगे और फिर दो से करेंगे, तो एक का गुणा एक से करेंगे तो वो इस एरो के नेक्स्ट डिजिट के नीचे, एक का गुणा एक से करेंगे तो ये एक, एक का गुणा दो से करेंगे तो दो, जीरो में एक जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एक। अब इस एक का गुणा वापिस एक से करेंगे तो एक, एक का गुणा दो से करेंगे तो ये दो। अब जो तीसरे कॉलम में जो संख्या उनको जोड़ देंगे, तीन और दो पाँच, दो और एक तीन और एक चार। तो यहाँ जो ग्यारह है वो भागफल है और जो पैंतालीस है वो शेषफल है। तो ये जो तीन क्वेश्चन है वो nikhilam विधि से भाग है। तो आप सभी विद्यार्थी जो कि अभी दसवीं कक्षा में है या जो दसवीं कक्षा में आए हैं, क्योंकि अभी दसवीं क्लास का मैथ का पेपर हुआ नहीं है, होगा आगे कभी भी, जैसे जुलाई या जून का बोल रखा है, तो जून या जुलाई के अंदर जब भी लगे तो दसवीं कक्षा में जो विद्यार्थी हैं या नाइन्थ से अभी जो टेंथ में आए हैं, तो कृपया करके वो जो यूट्यूब चैनल है VKC MATHS SOLUTIONS उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मैं आपके लिए डेली कम से कम आधा घंटा या पैंतालीस मिनट की क्लास हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में मेरे चैनल पे उपलब्ध करवाऊंगा वीडियो। तो आप इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को देखना, लाइक करना, तभी मैं आगे आपके लिए वीडियो बना पाऊँगा। तो आप सभी से निवेदन है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। अभी तो ये वीडियो क्या एक कॉपी भी मैं बना रहा हूँ, अब नेक्स्ट पाँच सात दिन में ये जो काम है ये बोर्ड से वीडियो अपलोड करूँगा। तो बोर्ड पे करने के बाद अगर आपको बोर्ड से समझ में आता है तो बोर्ड से बना लेंगे, अगर आपको कॉपी से सही समझ आ रहा है, क्योंकि इसे अच्छी तरह से जूम करके देखा जा सकता है, तो इसे कॉपी से समझ आ रहा है तो आपको कॉपी से वीडियो बना करके अवेलेबल करा देंगे।